गदर 2001 में बनी हिंदी भाषा की फिल्म है इस फिल्म का निर्देशन अनिल शर्मा ने और निर्मान नितिन केनी ने किया था इसमें सनी देउल, अमीशा पटेल और अमरीश पूरी मुख्य किरदार निभा रहे हैं इस फिल्म को 15 जून 2001 को सिनेमा घरों में पहली बार दिखाया गया इस फिल्म में सनी देउल को उनके शर्मीले किरदार के लिए फिल्म फिया का सर्वश्रेश्ट अभिनेता पुरसकार हेतु नामान कित भी किया गया था इस फिल्म को बनाने में लगभग 18 रूपे और 50 पैसे से 19 करोड रूपे रूपे लगे थे फिल्म के प्रदर्शित होने के बाद ये भारत की सबसे सफल फिल्मों में से एक बन गई और उस समय की सबसे ज़्यादा देखे जाने वाली दूसरी हिंदी फिल्म भी बन गई इस फिल्म ने कुल 78 करोड रूपे रूपे की कमाई की थी गदर टू दकथा कंटिन्यूज नामक एक सीक्वल निर्मानाधीन है और 11 अगस्त 2023 को रिलीज होने वाली है ये तारा सिंग, सनी देओल और सकीना, अमीशा पटेल की फ्रेम कहानी है फिल्म की कहानी भारत के विभाजन के दौरान हो रहे दंगा फसाद से शुरू होती है इसी के दौरान तारा और सकीना मिलते हैं तारा उसे बचा कर अपने साथ ट्रक में ले जाते रहता है और इसी दौरान वो अपने पिछले समय को याद करते रहता है जब उसकी मुलाकात कॉलेज में सकीना से हुई थी तारा और सकीना की पहली मुलाकात सकीना के कॉलेज में हुई थी तारा असल में एक गायक बनना चाहता था पर उसे मौका नहीं मिला था जब वो सकीना और उसके दोस्तों से मिलता है तो वे लोग उसे बेवकूफ बनाते हैं कि सकीना एक संगीत शिक्षिका है तारा को बाद में पता चलता है कि वो कोई शिक्षिका नहीं बलकि उसी कॉलेज में पढ़ने वाली विद्यार थी है सकीना उसके गायकी से काफी प्रभावित रहती है और अपने कॉलेज में हो रहे संगीत समारोह में अपने जगह तारा को गाने का मौका देती है तारा के गाने से सभी प्रभावित होते हैं सकीना अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद तारा को अलविदा कहके अपने घर चले जाती है वर्तमान समय में तारा उसे अपने घर ले आता है और उसे किसी तरह उसके अपने घर भेजने के बारे में सोचने लगता है बाद में सकीना को लगने लगता है कि उस दंगे में उसके पेता अशर्फ अली अम्रीश पुरी की भी मौत हो गई है बाद में धीरे धीरे सकीना और तारा एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं और दोनों शादी कर लेते हैं उनका एक बेटा भी होता है जिसका नाम वे लोग जीत रखते हैं उनका जीवन काफी अच्छा चलते रहता है कि तब ही एक दिन सकीना की नजर के पुराने अख़बार पर पढ़ती है जिसमें उसके पिता होते हैं जिसे वो मरा हुआ समझ रही होती है वो अब लाहौर के मेर हैं वो अपने पिता से मिलने के लिए दिल्ली में स्थित पाकिस्तानी दूतावास से कॉल करती है और वो उसके लाहौर आने के लिए विमान का इंतजाम करता है हाला की तारा और उनका बेटा भी साथ में जाने वाले होते हैं लेकिन वीजा की परेशानी के कारण सिर्फ सकीना ही जाती है वहां जाने के बाद जब सकीना वापस आने की बात कहती है तो उसके माता पिता मना कर देते हैं जिससे सकीना का दिल तूट जाता है सकीना के पिता उसकी जबरन दुसरी शादी कराने की कोशिश करते हैं इसी बीच तारा और उसका बेटा पाकिस्तान में गैर कानूनी रूप से अंदर आ जाते हैं उन्हें पता चलता है कि सकीना की शादी होने वाली है वे लोग उस जगह पर आ जाते हैं और एक दूसरे से मिल जाते हैं सकीना के पिता उसके सामने दो शर्ट रखते हैं कि उसे पाकिस्तान की नागरिकता लेनी होगी और इसलाम में परिवर्तित होना पड़ेगा अशर्फ को लगता रहता है कि तारा कभी इन दोनों शर्टों को नहीं मानेगा पर अगले दिन वो दोनों शर्ट मान लेता है इसके बाद वो तारा से अपने देश का अपमान करने को कहता है ताकि पता चल सके कि वो सच्चा पाकिस्तानी है तारा इससे गुस्से में आ जाता है और अशर्फ द्वारा नियुक्त किये हुए हमलावर जो उसे मारने वाला होता है उसे मार देता है वे तीनों उस जगह से भाग जाते हैं और एक जगह छुप जाते हैं उन तीनों को ट्रेन मिल जाता है जो भारत जाने वाला होता है वे लोग उसी ट्रेन में बैठ जाते हैं जब अशर्फ को ये बात पता चलती है तो वो कुछ लोगों के साथ उन्हें रोकने आ जाता है इसी दौरान सकीना को उसके पिता की गोली लग जाती है अस्पताल में सकीना कोमा में चले जाती है जब उसे वापस होश आता है तो फिल्म में दिखाया जाता है कि अशर्फ अपने नाती और तारा को स्वीकार कर लेता है और वे लोग वापस भारत लोट जाते हैं